Hello friends, myself doctor Sunil Tanwar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, आज बात करते हैं वो पांच महत्वपूर्ण बातें, फाइव इम्पोर्टेंट फैक्ट जो एक राइनोप्लास्टी सर्जरी कराने से पहले हमें जानना है। आ, बहुत बार पेशेंट्स का जो है वो ये क्वेश्चंस होते हैं, so we discuss about the fact, five important tips regarding the rhinoplasty surgery. और दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले ऐसे अन्य उपयोगी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको समय-समय पे मिलता रहे। सो दोस्तों, चलते हैं, बात करते हैं कि सबसे पहले क्या वो इम्पोर्टेंट जानकारी है। दोस्तों, सबसे पहले हम देखते हैं व्हाट इज़ राइनोप्लास्टी सर्जरी, क्या है ये राइनोप्लास्टी भला, क्या ये राइनोप्लास्टी सर्जरी है। सो, दोस्तों, राइनोप्लास्टी जो सर्जरी है वो एक बेसिकली नोज जॉब है, जिसमें nose को रीशेप और रीसाइज किया जाता है according to the rest of हमारे फेशियल फीचर्स के हिसाब से। यानी हमारे nose को जो हमारे बाकी फेस के फीचर्स हैं उसके हिसाब से समायोजित किया जाता है। दोस्तों, इसको बहुत सारे नाम से अलग-अलग लोग जानते हैं। Plastic surgery of the nose है, nose रीशेपिंग सर्जरी है, राइनोप्लास्टी सर्जरी है एंड nose रिकंस्ट्रक्शन सर्जरी है, नोज जॉब है। दोस्तों, ऐसे बहुत सारे नाम हैं जो राइनोप्लास्टी सर्जरी, बट फाइनली जो aim of rhinoplasty surgery basically we just set the nose, यानी हमारा जो nose है उसको rest of the facial features के हिसाब से समायोजित करना, just to according to the rest of the facial harmony. Now second जो इम्पोर्टेंट बात है दोस्तों, वो who need the rhinoplasty surgery. ये राइनोप्लास्टी सर्जरी किसको ज़रूरत है? हर आदमी के दिमाग में सवाल आता है, क्या मुझे राइनोप्लास्टी सर्जरी की ज़रूरत है? दोस्तों, हम बात करते हैं कि कुछ वो चीज़ें हैं जिनकी अगर आपको nose के अंदर प्रॉब्लम है तो राइनोप्लास्टी सर्जरी की ज़रूरत है। लाइक अगर किसी का nose जो है वो मिड लाइन में नहीं होके डेविएटेड है, यानी वो एक तरफ तिरछा है, उसका टिप तिरछा है, तो आपको राइनोप्लास्टी की सर्जरी की ज़रूरत है। और अगर आपका nose का जो ब्रिज है उसके ऊपर जो है बम्प निकला हुआ है तो आपको राइनोप्लास्टी सर्जरी की ज़रूरत है। अगर आपका जो नेजल ब्रिज है उसके ऊपर डिप्रेशन है, गड्ढा है, जिसको हम सैडल nose बोलते हैं, तो आपको राइनोप्लास्टी सर्जरी की ज़रूरत है। दोस्तों, बहुत बार जो हमारा जो nose है वो हमारे फेस के फीचर्स के अकॉर्डिंग ओवर वाइड है, वाइड nose है, तो हमें राइनोप्लास्टी सर्जरी की ज़रूरत होती है। या बिल्कुल चिपका हुआ है, फ्लैट nose है, तो हमें राइनोप्लास्टी सर्जरी की ज़रूरत होती है।
बहुत बार रेयर कंडीशन में दोस्तों जब किसी पेशेंट का nose बिल्कुल पिंचिंग होता है, उसकी फेस तो इतना बड़ा है और उसका nose बड़ा पिंचिंग है, तो भी हमें राइनोप्लास्टी सर्जरी की ज़रूरत होती है। एंड बहुत बार पेशेंट को टिप की जो है प्रॉब्लम्स होती हैं, उसका टिप जो है वो एक तरफ ट्विस्टेड होता है, तिरछा होता है, उसका टिप जो है बिल्कुल बैठा हुआ होता है, या टिप के यहाँ दोनों साइड के अंदर जो है एला की डिफॉर्मिटी होती है। सो दोस्तों अगर किसी को इन, अ, जो हमने डिस्कस किया है इन डिफॉर्मिटी और विकृति में कोई, अ, समस्या है तो उसको राइनोप्लास्टी सर्जरी की ज़रूरत होती है। अ, इसके अलावा एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि दोस्तों ये जो राइनोप्लास्टी सर्जरी है वो ऐसा नहीं है कि हमारी विकृति ठीक जो है लुक के लिए है, ये हमारा फंक्शनल एस्पेक्ट भी है, उससे हमारे को ब्रीदिंग को भी इम्प्रूवमेंट करना होता है। सो दोस्तों ये हैं, अ, जो फॉलोइंग जो हमने डिस्कशन किया है, इससे रिगार्डिंग किसी को भी हो तो राइनोप्लास्टी की सर्जरी की हमें ज़रूरत है। और फाइनली अगर हम बात करते हैं तो अगर आपका nose आपके जो बाकी फेशियल फीचर्स के अकॉर्डिंग नहीं है, then you need the rhinoplasty surgery. बात करते हैं दोस्तों थर्ड इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशंस की, what is benefit of this rhinoplasty surgery. अगर मैंने राइनोप्लास्टी सर्जरी कराया तो मेरे को क्या बेनिफिट्स हैं। नंबर वन दोस्तों, जब किसी पेशेंट्स के कोई विकृति होती है, कोई डिफॉर्मिटी होती है और उस डिफॉर्मिटी के कारण पेशेंट को नेजल ब्लॉकेज होता है और उसको जो कॉस्मेटिक डिफॉर्मिटी भी जो होती है, जब वो विकृति उसकी राइनोप्लास्टी सर्जरी के माध्यम से ठीक की जाती है तो patient get a blockage free nose, यानी उस पेशेंट्स का nose जो है उसका ब्रीदिंग जो है वो करेक्ट होता है। First advantage. सेकंड, जब पेशेंट की जो बाहर की विकृति थी जिसके कारण वो आ, आ, मानसिक रूप से परेशान था, वो विकृति भी ठीक होती है। सो कॉस्मेटिक और फंक्शनल दोनों बेनिफिट हमें राइनोप्लास्टी सर्जरी के माध्यम से होता है। आ, दोस्तों जब किसी पेशेंट्स की जो है कॉस्मेटिक और फंक्शनल दोनों प्रॉब्लम ठीक होती हैं, ही, ही इंक्रीज हिज कॉन्फिडेंस, उस पेशेंट्स का कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है और वो जो है वो अपने जो है स्टडी हो चाहे आपका जो जॉब हो उसमें बहुत अच्छी तरह से जो है परफॉर्मेंस करता है and he get his confidence in life, वो अपना करियर को परस्यू करता है। दोस्तों तीसरा एक इम्पोर्टेंट चीज़ और है कि बहुत बार क्या होता है कि जैसे किसी पेशेंट्स का रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट या ट्रॉमा या फाइटिंग में उसका nose का एक हिस्सा जब ख़त्म हो जाता है, जब उसका nose का पार्ट ही लॉस्ट हो जाता है, तो दोस्तों ऐसे पेशेंट की जब राइनोप्लास्टी करते हैं, जिसको हम रिकंस्ट्रक्टिव राइनोप्लास्टी बोलते हैं, तो उस राइनोप्लास्टी के माध्यम से वो पर्सन है, वो पेशेंट है, वो एक समाज में क्या है सर्वाइव कर सकता है। सो दोस्तों these are the benefit of rhinoplasty surgery. Now चौथी जो फोर्थ जो है इम्पोर्टेंट बात है दोस्तों, On what age we can do the rhinoplasty, किस उम्र में हम राइनोप्लास्टी सर्जरी कर सकते हैं? सो, दोस्तों, राइनोप्लास्टी की जो आइडियली उम्र है वो अगर लड़कियों में मानते हैं तो करीब पंद्रह साल है और लड़कों में करीब सत्रह साल है। ये एक आइडियल एज है। बट दोस्तों, बहुत बार क्या है कि जो हमारी nose की जो विकृति है उसके कारण एब्सोल्यूट नेजल ब्लॉकेज है, हमें ब्रीदिंग नहीं हो रहा, तो ये जो राइनोप्लास्टी है इस उम्र से पहले भी लड़कियों में तेरह चौदह साल पे भी और लड़कों में भी जो है बारह साल पे भी ये सर्जरी कर सकते हैं, जिसको हम पीडियाट्रिक राइनोप्लास्टी बोलते हैं। सो दोस्तों, ये है ideally age of rhinoplasty. Now जो फिफ्थ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है दोस्तों, कहीं ना कहीं सबके दिमाग में आता है, इसका क्या कॉस्ट है, ये कितना खर्चा लगता है राइनोप्लास्टी सर्जरी में। सो दोस्तों, राइनोप्लास्टी सर्जरी की जो कॉस्ट है वो आपको मैं बता दूं ये वेरी करती है। इसमें बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। फर्स्ट ये डिपेंड करता है कि पेशेंट्स को क्या डिफॉर्मिटी है, पेशेंट्स की जो है वो प्राइमरी है, सेकेंडरी है, यानी पेशेंट ने पहले अगर सर्जरी कराई हुई है या पहले नहीं कराई हुई है, उसके nose में कितनी सारी विकृति है, उसकी कॉस्मेटिक प्रॉब्लम है या उसको ब्लॉकेज भी है। दूसरा जो फैक्टर है वो सर्जरी हम कहाँ करा रहे हैं। अगर आज हम बॉम्बे कराते हैं, हम दिल्ली कराते हैं, आज jaipur कराते हैं, सब जगह का अपना अपना है। फिर इसमें भी आगे इम्पोर्टेंट चीज़ है, आप कहाँ पे करा रहे हैं। आज कॉरपोरेट हॉस्पिटल्स हैं, बड़े हॉस्पिटल्स हैं, सबका अपना अपना जो है वो कॉस्ट का होता है। फिर भी ऑन एंड एवरेज अगर हम बात करते हैं तो इस राइनोप्लास्टी सर्जरी की कॉस्ट है अराउंड जो है सिक्सटी, फिफ्टी, सिक्सटी के से लेके और करीब जो है वो दो लाख रुपए तक चार्ज होती है। अगर आज हम jaipur में बात करते हैं, आज मेट्रो में वो सर्जरी अगर होती है वो तीन लाख से पाँच लाख रुपए तक भी उसकी कॉस्ट होती है। सो दोस्तों, इट्स डिपेंड कि ये सर्जरी जो है कहाँ हो रही है, क्या विकृति है, किस टाइप का पेशेंट है, कौन सर्जन ऑपरेट कर रहा है। सो दोस्तों, ये डिपेंड करता है इस पर। सो दोस्तों, ये जो पांच महत्वपूर्ण बातें हैं जो राइनोप्लास्टी कराने से पहले हमें अच्छे से जान लेनी चाहिए। And I think this information is useful for you and you can share this information to your family and friends, जिससे हमें राइनोप्लास्टी सर्जरी के बारे में जो है वो अवेयरनेस क्रिएट हो। एंड आपके दिमाग में कोई राइनोप्लास्टी सर्जरी के रिगार्डिंग इन पांच महत्वपूर्ण बातों के अलावा कोई सवाल है तो you can put in my comment box, definitely I will reply. And आप मेरे को मेरे जो इंस्टा पेज पे भी रीच कर सकते हैं। Thank you.